Hello friends, welcome to your SPAL NEWS. और यहाँ से बात आ रही है आपकी, यहाँ से जो खबर है वो नेपाल से। नेपाल ओली ने जो कुर्सी बचाने के लिए रद्द करवाया संसद सत्र, लेकिन खतरा टला नहीं। नेपाल में पिछले कुछ दिनों से सियासी उठापटक जारी है। कहा जा रहा है कि ओली के पास बहुमत नहीं है और उन्होंने अविश्वास प्रस्ताव से बचने के लिए संसद के सत्र को रद्द करवा दिया है। ओली पर प्रधानमंत्री और पार्टी प्रमुख दोनों पदों से इस्तीफा देने का दबाव बढ़ता जा रहा है। यहाँ पर ये पिक्चर देख सकते हैं आप। नेपाल में बीते कुछ दिनों से जारी सियासी उठापटक और पी पीएम जो है यहाँ के केपी शर्मा ओली पर बड़ा इस्तीफे का दबाव और संसद रद्द होने से मिली ओली को ओली को फौरी राहत। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली के द्वारा नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली के इस्तीफे की बढ़ती मांग के बीच राष्ट्रपति विद्यावती भंडारी ने संसद के चल रहे बजट सत्र को रद्द कर दिया है। राष्ट्रपति ऑफिस से जारी बयान में कहा गया कि संसद के दोनों सदनों के वर्तमान सत्र को रद्द कर दिया गया है। राष्ट्रपति ने कहा कि ऐसी कैबिनेट की मांग पर किया गया है। इससे पहले गुरुवार को कैबिनेट की बैठक हुई थी और इसी बैठक में संसद के बजट सत्र को रद्द करने की सिफारिश की गई थी। कैबिनेट की बैठक से पहले केपी शर्मा ओली ने राष्ट्रपति से मुलाकात की थी। बजट सत्र 8 मई से शुरू किया शुरू हुआ था मतलब, और इस सत्र में आम बजट पेश किया जा चुका है और कई बिल भी पास हो गए थे। कुर्सी बचाने के लिए रद्द कराया संसद सत्र, यहाँ पर यह बात कही जा रही है। इनके लिए कहा जा रहा है कि ओली के पास बहुमत नहीं है और उन्होंने अविश्वास प्रस्ताव बचाने के लिए सत्र को रद्द करने का यहाँ पर एक करवा दिया है। यहाँ पर ओली पर प्रधानमंत्री और पार्टी दोनों के तरीके से इस्तीफे देने के यहाँ पर दबाव बन रहे हैं। सीनियर नेता, सचिव और स्टैंडिंग कमेटी के लोग पार्टी प्रमुख और प्रमुख प्रधानमंत्री प्रचंड के साथ हैं और सब एक स्वर में इस्तीफा की मांग कर रहे हैं। ओली ने अपने प्रति पार्टी के भीतर बढ़ते अविश्वास को लेकर भारत पर आरोप मढ़ने की जो है कोशिश की थी। उन्होंने कहा था कि उनके खिलाफ दिल्ली और काठमांडू स्थित भारतीय और दूतावास में साजिश चल रही है। हालांकि प्रचंड ने दो टूक कहा था कि उनसे भारत नहीं बल्कि पार्टी इस्तीफा मांग रही है।
अगर वे भारत के खिलाफ आरोपों को साबित नहीं कर सकते तो इस्तीफा दे दें। सत्ताधारी नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के प्रमुख पुष्पदल कमल प्र, प्र, दहल प्रचंड ने गुरुवार को प्रधानमंत्री ओली के कार्यालय से मुलाकात की थी। प्रचंड के मीडिया सलाहकार विष्णु सपकोता ने इस बात की पुष्टि की थी कि प्रचंड ने बैठक की थी। काठमांडू पोस्ट के अनुसार प्रचंड के खुलामतर स्थित आवास पर गुरुवार आठ सुबह आठ बजे पार्टी महासचिव विष्णु पौडेल, उप प्रधानमंत्री ईश्वर पोखरेल और विदेश विदेश मंत्री प्रदीप ग्यावली, प्रांत पाँच के मुख्यमंत्री शंकर पोखरेल, प्रधानमंत्री ओली के प्रधान प्रधान सलाहकार विष्णु रिमल और संसद उपनेता सुभाष नेमबांग पहुँचे थे। इस बैठक में प्रचंड ने कहा कि ओली को पार्टी के सिस्टम और प्रक्रिया का पालन करना चाहिए। इस्तीफे से कम इस्तीफे से कम तैयार नहीं है प्रचंड। और यहाँ पर बुधवार को प्रचंड ने नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी के नेताओं के साथ बैठक की थी और कहा जा रहा है कि प्रचंड ओली इस्तीफा से कम तैयार नहीं है। गुरुवार को बैठक हुई तो रणनीति का हिस्सा हुआ था। तो यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी की जो बैठक हुई थी उसमें कुल चवालीस सदस्य यहाँ पर थे और दबदबा बहुत ज़्यादा था और बैठक के बीच ही ओली ने कैबिनेट की बैठक बुला ली थी। ओली को फौरी का खतरा टला नहीं वहाँ पर। कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और अनुच्छेद तिरानवे तीन के अनुसार जब संसद का सत्र नहीं चल रहा है तो संसद एक चौथाई सांसद राष्ट्रपति से संसद के सत्र की मांग कर सकता है और राष्ट्रपति को संसद का सत्र बुलाना होगा। ओली इस्तीफा पर चौतरफा घिरे हुए हैं और कुर्सी बचाने के लिए रणनीति जमा रहे हैं। पार्टी में अलग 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 पड़े हैं ओली और भारत विरोध नहीं आया काम। यहाँ पर कई मुद्दों पर यहाँ पर जो है भारत विरोध पार्टी के भी ताम जो तानाशाह कमजोरी और चवालीस सदस्य स्टेटिंग प्रेजेंट यहाँ पर क्या कहते हैं नियंत्रण मजबूत हुआ है और इकतीस सदस्यों ने यहाँ पर विरोध किया है। नेपाल कम्युनिटी की पार्टी के वरिष्ठ नेता प्रेसिडेंट माधव कुमार नेपाल झालानाथ खनल और वामदेव गौतम ने ओली के इस्तीफे की मांग जो है यहाँ पर की है। तो देखिए यहाँ पर जो है यहाँ पर बात कर रहे हैं 2017 में चुनाव से पहले ओली के प्रचंड ने बनाई थी पार्टी और यहाँ पर टर्निंग पॉइंट था। 2017 के चुनाव से एक एक बड़ा फैसला आया था। मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट ने मर्जर एक मर्जर कर नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी से एक पार्टी बनाई।